हेलो दोस्तों, nifty और bank nifty analysis का इस वीडियो पे हम एडवांस प्राइस एक्शन यानी कि Elliott Wave theory का बेसिस पे ये देखेंगे कि कल इंटरडे पे मार्केट कौन सी दिशा पे जा सकते हैं और उसके साथ साथ by the next weekly expiry क्या मार्केट इधर से और शार्पली अप साइड पे जाएगा, ये हाई को तोड़ के, या फिर ये जो लो बनाए हैं इसको तोड़ के और नीचे जाएगा, क्या हो सकता है इसका प्रोबेबिलिटी और उसको कैसे ऑप्शंस के माध्यम से एग्जीक्यूट भी करना चाहिए, मेरा खुद का कैसा पोजीशन है, ये सब कुछ मैं डिस्कशन करूंगा इस वीडियो पर। और ये सब हो जाने के बाद ये जो nifty का इंटरडे पे आज मार्केट ने जो भी किया, जो हमने ऑलरेडी हमारा टेलीग्राम चैनल पे लाइव मार्केट के दौरान पोस्ट तो किए हैं, तो उसको लेकर और एक बार चर्चा करेंगे, जो आप में से बहुत सारे दोस्तों ने जो मिस कर गए हैं कि लाइव मार्केट पे कैसे इसको मार्किंग करना चाहिए as per Elliott wave and Fibonacci, वो भी मैं आपको डिस्कशन करके दिखाऊंगा। तो चलिए आज के एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। पहले जो दोस्तों हमारे चैनल पे नए हैं, काइंडली इस प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। इधर मैं ऑलरेडी डिस्कशन कर चुका हूं कि Elliott Wave theory क्या है and there are plenty of things that I have already discussed. तो चलिए आज का जो एनालिसिस है वो शुरू करते हैं। देखिए इधर ये जो है nifty का टू आवर इधर से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे छोटा टाइम फ्रेम पे जाएंगे एंड बाद में ऑप्शंस को देखेंगे। तो इधर ये जो जगह है जिसको मैं मोस्टली मार्क कर रहा था ए बी सी, चाहे nifty हो bank nifty हो, तो दोनों ने एक साथ लगभग टॉप बनाए हैं। अब उसके बाद से मार्केट ने ये नीचे आ रहे हैं। तो इधर और एक दूसरा एक ऑल्टरनेट मार्किंग हो सकते हैं कि ये वन टू थ्री है। मेरा मेन काउंट ये है कि ये ए बी सी है, मार्केट थोड़ा नीचे आएगा, बट इन केस ये नहीं हुआ तो मे भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ये वन टू थ्री फोर ये फाइव हो रहे हैं, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ये अगर सी हो गया तो ये हाई को नॉर्मली तोड़ना नहीं चाहिए and market should fall this. अब ये इतना शार्पली फॉल करेगा या फिर थोड़ा स्लोली करेगा वो नेक्स्ट बात है, बट मोटा मोटा ये हो सकते हैं। और दूसरा ये जो शार्प मूव के कारण जो बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि ये वन टू थ्री है तो ये फोर्थ वेव पे चल रहा है एंड then fifth wave के लिए मार्केट ऊपर जाएगा, जो as per Elliott wave theory. तो उस हिसाब से ये जो फोर्थ वेव है ये फोर्थ वेव कितना हो, होते हैं, मतलब इसका फिबोनाची परसेंटेज कितना होती है। तो इसके लिए मैं ये जो फिबोनाची का टूल्स है रिट्रेसमेंट टूल, उसका सहारा लेना चाहूंगा। तो ये जो जीरो वन टू थ्री है तो ये फोर्थ वेव ये जीरो से थ्री का ये नॉर्मली 23% भी कभी कभी आते हैं, बट मोस्टली हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो बेस्ट केस सिनारियो होते हैं वो है 17,454.90 पे अभी जो है वो है 38.2% का लेवल। ओके, तो इधर तक मार्केट चले आए, ये हम एक्सपेक्ट करते हैं। और दूसरा जो है वो भी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि टू से थ्री का ये कितना परसेंट आएगा, टू से थ्री का भी ये 38% के करीब करीब चले आए। तो टू से थ्री का हिसाब से भी ये 17,487 है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये फोर्थ वेव अभी भी कंप्लीट नहीं हुए हैं, इधर से मार्केट को इतना एटलीस्ट आना चाहिए। और ये 38% का जो लेवल है ये बहुत ही एक मतलब फोर्थ वेव के हिसाब से स्पेशली ये बहुत ही एक अच्छा खासा जोन होते हैं। और ये अगर सेकेंड वेव जैसे कि 61.8% तक आएगा, ये मान के नॉर्मली हम चलते हैं तो सिमिलरली फोर्थ वेव के लिए 38.2 परसेंट आना चाहिए। और मेरा जो इधर मेन काउंट है कि ये एक ए बी सी हो सकते हैं, तो उस हिसाब से ये 38 परसेंट का जो लेवल है इसको तोड़ के भी और नीचे आने का प्रयास जरूर करेगा। लेकिन अगर ये वन टू थ्री फोर हो रहे हैं तो क्या कोई पॉसिबिलिटी है कि फोर्थ वेव इधर ही खत्म हो गए हैं? जो आप में से कुछ दोस्तों ने मुझे चार्ट सेंड कर रहे थे टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, तो उस हिसाब से मैं बोलना चाहूंगा एक पॉसिबिलिटी अगर कुछ है तो वो हो सकते हैं कि ये जो है जो मतलब ये 23 परसेंट तक आने के बाद इधर से शार्पली ऊपर चले जाते हैं और वो भी इतना कम समय लेकर। नॉर्मली ऐसा फोर्थ वेव इतना कम समय लेकर थर्ड वेव के रिगार्डिंग ये नॉर्मली खत्म नहीं होते हैं, बट ये कब हो सकते हैं? सपोज ये थर्ड है तो ये फोर्थ वेव के अंदर ये फोर्थ का ए बने हैं, देन ये होगा आपका बी, देन ये सी डी ई। अगर ऐसा कुछ करेगा तो तब जाकर ये फोर्थ वेव का ई इधर खत्म होगा, मतलब एक ट्रायंगल जो है जिसको रनिंग ट्रायंगल बोलते हैं, ये रनिंग ट्रायंगल इधर खत्म होगा and then market should go up from this point. Okay, ये होगा आपका फिफ्थ वेव का एक सिनारियो। ये एक पॉसिबिलिटी अगर है तो उस हिसाब से ये जा सकते हैं और तब जाकर ये ये वाला जो लो है इसको ये होल्ड कर जाएगा, यही मेरा मानना है। बट अभी भी ये बोलने का समय नहीं आया है, तो मेरा एक्सपेक्टेशन है कि इधर से ये अगर फोर्थ वेव है या सी वेव होने के बाद इधर से मार्केट नीचे आ रहे हैं तो ये 38.2 परसेंट तक मार्केट को आना चाहिए। May be it directly falls और it can take some time and then fall, but it should ideally come near to that level जो कि है 17,487 ऑफ दिस 2 से 3 का, इतना हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। तो अभी चलिए इसका छोटा टाइम फ्रेम जैसे कि 30 मिनट 15 मिनट्स पे चलते हैं। तो अभी हम चले आए हैं nifty का 30 मिनट्स का टाइम फ्रेम पे। इधर जैसे कि एज पर हार्मोनिक में दिखा रहा था पिछला दिन, जो ये हमारा था एक रिवर्सल जोन 17,900, बट मार्केट ने रिवर्स कहाँ से किया 17,850। ऑब्वियसली ये बहुत ही करीब करीब से है क्योंकि इतना शार्प राइज के बाद कहाँ से फॉल होगा, ये हमेशा पिन पॉइंट एक्यूरेसी से नहीं होगा, ऐसा 40-50 पॉइंट्स का एक बफर जोन रखना ही पड़ते हैं। बट फिर भी अगर ये एग्जैक्टली इधर से गिरता तो ये और भी शार्पली नीचे जाएगा, ये हम बोल सकते थे, क्योंकि ये इधर टच नहीं किए हैं तो एक पॉसिबिलिटी हो सकते हैं कि ये जो है ये ऐसा करने के बाद ऐसा मतलब इस लेवल तक जाए एंड देन मार्केट इधर से नीचे आए। जो मैं अभी ट्रायंगल टाइप का पॉसिबिलिटी बोल रहा था उस हिसाब से भी इधर से ये एक पॉसिबिलिटी हो सकते हैं जो कि एक इरेगुलर फ्लैट की, अगर आप एज पर हार्मोनिक देखना चाहेंगे तो। तो अभी चलिए इसका और छोटा टाइम फ्रेम जैसे कि 5 मिनट पे चलते हैं। तो अभी हम आ गए nifty का और bank nifty का भी 5 मिनट का टाइम फ्रेम पे। इधर आई थिंक आपको दिख रहा है कि nifty और bank nifty एक ही टाइप का पैटर्न बना रहे हैं। इधर bank nifty ने ऐसा एक एंडिंग डायगोनल बनाने के बाद ये शार्पली एक फॉल दिखाया और nifty ने भी इधर से डायरेक्टली एक फॉल दिखाया।
तो अब मैटर ये है कि इधर ये जो nifty का बोलिए या फिर ये जो bank nifty का, इधर bank nifty पे जो मुझे दिख रहा है कि एक पाँच मिनट पे एक पॉसिबिलिटी है कि ये एक एंडिंग डायगोनल जैसा इधर बने हैं एंड then market इधर से एक अपसाइड जाने का मे भी प्रयास कर सकते हैं। ओके, तो इस हिसाब से ये bank nifty की बात करें तो ये इधर से एक अप मूव दे सकते हैं प्रोवाइडेड that कि ये अगर इस लो को होल्ड करेगा तब। और अगर आप nifty की बात करें तो nifty भी मोरली सेम डायरेक्शन ही दिखाएगा, ये मुझे अभी के लिए लग रहे हैं। तो इस हिसाब से अगर आप कल के लिए expiry डे के लिए बोलेंगे तो ये वाला लो को मार्केट होल्ड करेगा तो इधर से एक पॉसिबिलिटी है कि एक बुलिश अप मूव दिख सकते हैं, चाहे वो nifty हो या bank nifty. तो अभी चलिए nifty और bank nifty पे आज इंटरडे पे जो भी मूव हुआ उसको हम कैसे पकड़ चुके थे, कैसे आप लोगों के साथ मैं वो शेयर भी किया था, वो कौन सा लॉजिक के बेसिस पे था, चलिए वो देखते हैं। तो अभी हम आ गए हमारा जो टेलीग्राम चैनल है इधर, ये आज जो मैंने पोस्ट किया था ये I think आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये 10 बजे के आसपास से मैंने ये पोस्ट करना स्टार्ट किया कि इधर ये सब जो भी पैटर्न बना रहा था, चाहे इंटरडे पे लाइव मार्केट के दौरान ही, फिर ये जो मेरा ट्रेड्स था इंटरडे का जो एक शॉर्ट स्ट्रेडल था, एंड then इधर जो है ये nifty ने क्या बना रहा था कि nifty ने इधर से एक ट्रायंगल बना रहा था, then ये शार्पली अपसाइड चला गया एंड then उसके बाद थोड़ी देर बाद nifty ने bank nifty ने भी क्या किया, काइंड ऑफ एन एबीसी बनाया एंड then a bank Nifty ने उधर से एक शार्पली फॉल किया। सिमिलरली nifty ने भी उस पार्टिकुलर जगह के आसपास ही एक एंडिंग डायगोनल पैटर्न बनाया एंड then उधर से शार्पली फॉल किया। ये आप लोग इधर जाकर लाइव मार्केट पे हमारा जो भी व्यू था देख सकते हैं। उसके बाद nifty ने भी फॉल किया एंड bank nifty ने भी वही एक बजे के आसपास से ही फॉल करना स्टार्ट कर दिया था। तो अभी वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जाकर मैं दिखाता हूँ सेम चीज को। तो अभी हम आ गए nifty का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे। इधर I think आपको दिख रहे हैं ये वही ट्रायंगल है जिसके बाद इसने अपसाइड ब्रेक दिया था एंड इधर ये एक एंडिंग डायगोनल जो है जो हमने लाइव मार्केट पे I think आप लोग के साथ शेयर किया, आप लोग देखे होंगे। उसके बाद से मार्केट ने एक शार्प जो फॉल हुआ, तो I think आप लोगों को समझ में आ रहे हैं कि ये जो पैटर्न होते हैं, ये पैटर्न को अगर आप प्रॉपरली रिकॉग्नाइज कर पाएंगे तो तब क्या होगा, इसके अंदर वन टू थ्री फोर फाइव होते हैं। फोर्थ वेव से नीचे जब भी मार्केट इधर आए हैं, उधर आकर नॉर्मली जो करते हैं कि इधर फोर्थ वेव पे मार्केट टच करके ऊपर जाने के बाद शार्प फॉल करते हैं, या फिर इधर से थोड़ा नीचे आने के बाद इधर रेजिस्टेंस लेने के बाद इधर से मार्केट शार्पली फॉल करते हैं। तो इधर मार्केट ने ये दूसरा वाला जो पैटर्न है ये अपनाया, इधर से थोड़ा नीचे आया, थोड़ा ऊपर गया, रेजिस्टेंस फेस किया, देन शार्पली फॉल किया एक। तो इधर से देखिए 17,660 का लेवल से मार्केट ने 17,580 तक, इवन आजकल का लो फिक्स पर भी मार्केट ने 660 से 580 तक, इधर तक एक डिक्लाइन किया जो कि अराउंड 70 से 80 पॉइंट्स के आसपास है। तो इसके अंदर आप अगर 60 से 50 पॉइंट भी ले पाएंगे तो it is more than enough. ये एक ट्रेड ही काफी था आज के लिए। चाहे आप nifty पे देखेंगे और bank nifty पर भी अगर आप देखेंगे तो bank nifty ने इधर एक बजे के करीब करीब पे कोई पैटर्न तो नहीं बनाया उतना खास, बट bank nifty ने वही एक बजे के करीब करीब से क्या बनाया था वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, जो मैंने शेयर भी किया था वैसे कि इधर से जो मुझे लग रहा था कि ये आपका हो गया ए, ये है बी, ये है सी, तो ये ए बी सी जो है क्या बनाए थे, ये सी वेव ए का 161% तक आते हैं। तो इस पर्टिकुलर जगह से मार्केट ने जब nifty ने भी एक ऐसा पैटर्न बना रहे हैं जहां से ये रिवर्सल का साइन दिखा रहे हैं, bank nifty ने भी 161% का लेवल तक आए हैं, इधर से एक रिवर्सल ले सकते हैं। और उसके बाद मार्केट ने उधर से शार्पली चाहे nifty हो या bank nifty डिक्लाइन किया। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहे हैं कि ये लेवल के माध्यम से प्राइस, पैटर्न एंड टाइम, इस तीनों के माध्यम से हम कैसे इसको ले सकते थे। और ये एग्जैक्टली टॉप कैचिंग चाहे आप nifty की पे बोलिए या bank nifty पे, ये आराम से किया जा सकते हैं। तो इस हिसाब से आप अगर देखेंगे तो ऐसे करके मार्केट ने ये बना रहे हैं। तो इस हिसाब से आप लोग आज का जो एक्चुअल शार्प मूवमेंट था एक बजे के बाद से ये शार्प मूवमेंट का आप लोग ले सकते थे। और दिन का शुरू में जैसे कि मैंने दिखाया था कि इधर भी एक काइंड ऑफ एन एक ट्रायंगल पे ऐसे पैटर्न बनाया, then sharply bank Nifty ने फॉल किया। तो इस हिसाब से भी इसको भी अगर आप ले पाए होंगे तो bank nifty ने आज दोनों अच्छा खासा मौका दिया था कि इधर से और इधर से दोनों जगह से फॉल करने का। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे कि ट्रेड्स को कैसे लेना है, कैसे देखना है। और आखिरी पे जो ऑप्शन का जो मेरा पोजीशन है वो भी मैं दिखाना चाहूंगा कि ऑप्शन पे जो अभी मेरा पोजीशन है वो कुछ इस तरीके से है कि ये जो है ये काइंड ऑफ एन बटरफ्लाई मैंने बनाए हैं, ये न्यूट्रल, इधर 31,900 मतलब 32,000 के आसपास प्रॉफिट है, 8,000 के आसपास लॉस है। तो इसको मैं मैनेज कर करके नो लॉस और अगर होगा तो अच्छा खासा प्रॉफिट पे ये मुझे दे सकते हैं। इसमें से मैं अराउंड 50 टू 60% मतलब इसका आधा 15 से लगभग 18,000 तक का मैं एक्सपेक्ट करूंगा। और ये जो लॉस है ये लॉस लगभग 1500 इवन वो भी ना हो, इवन नो लॉस ही मैं इसको बना दूंगा। वो कैसे मैं बनाऊंगा ये आने वाले एक हफ्ते तक मैं आपको दिखाऊंगा। ये नेक्स्ट जो I mean expiry है 27 अप्रैल उसके लिए है। और आज जो इंटरडे पे जो स्ट्रेडल बनाया उस पर जो भी प्रॉफिट हुआ I think वो सब कुछ टेलीग्राम पे ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ कि कब मैंने बनाया था, क्यों बनाया था। और आज वेडनेसडे है तो अच्छा खासा थीटा डी का भी मिलेगा, उस हिसाब से भी इंटरडे का स्ट्रेडल जो है ये अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को मैं ओवरऑल समझा पाया हूं कि nifty, bank nifty इसका लाइव मार्केट से लेकर एकदम जो इंटरडे का ऑप्शन सेलिंग से पोजिशनल ऑप्शन सेलिंग तक कि क्या मेरा व्यू है, कैसे मैं इस इधर मतलब ट्रेड्स को मैनेज करता हूँ, इवन रियल ट्रेड्स को, ये सब कुछ मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। तो आप लोग काइंडली लाइक और कमेंट करके बताएं कि हमारे ये व्यू आप लोगों को कैसे लग रहे हैं। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।